कि हमने बहुत सोच समझ करके जो अभी भावकों की और प्राइबेट स्कूलों की सब की बात को ध्यान से सुनते वे फैसला किया था इसलिए इसमें गुंजाइस कम थी चेंज होने की क्योंकि हमने बहुत क्लियर कि जब स्कूले लगेंगी तब जितना पठे करम आप लोग कर लेंगे और इतनी फीस होगी वो फीस आप ले लीजिए लेकिन कुछ प्राइबेट स्कूल यह चाते थे कि हमको पूरी ट्यूशन फीस पूरी मिल जाए साल की और फिर हम ओनलाइन के नाम से उस फीस को जमा कर लें तो मैं समझता हूँ यह न्याय नहीं है न्याय यही है कि अगर कोई स्कूल ओनलाइन एजुकेशन देता है तो वो अपनी बात बता दे कि मुझे इतने फीस मैंने नियदारित की है यह अगर आप सुईदा हमसे लेते हैं तो यह पैसे दे दीजिए वो पैसे लेने में देने में कोई दिक्कत नहीं है और जब सब के सब कूरे लगाई है तो मैं स्वागत करता हूँ और मैं अपील करता हूँ तमाम प्राइवेट स्कूल एसोशेशनों से स्कूल वालों से कि आप इस कोरना काल में सहयोग कीजिए सरकार का और वो अभिबाव जो क्लास एक से लेके बारा तक आपको कुछ न कुछ देता है और आप उस चलता रहे इसलिए आप अगर एक्स्ट्रा ओनलाइन एजुकेशन कोई चीज आप दे रहे हैं तो वो आप उसको बता करके उसकी फीज ले लीजे अन्यता जब पाठेकरम आएगा और स्कूलें चलेंगी तब आप जितना पाठेकरम होगा उतनी फीज आप ले सकते अगर सकते हैं